So hello guys, welcome back to the new video session. दोस्तों, Rajasthan RIICO Recruitment 2021 को लेकर बहुत सारे लोगों के बहुत सारे डाउट्स है, लगातार कमेंट आ रहे हैं, लगातार मैसेज आ रहे हैं इंस्टाग्राम पे कि सर ये जो रिक्रूटमेंट आई है इसके लिए हम आवेदन करें या फिर नहीं करें, और ये परमानेंट जॉब है या नहीं है, इसका एग्जाम जो है वो बाइलैंग्वेज है यानी हिंदी इंग्लिश में होता है या नहीं होता है, एग्जाम किस तरह से होता है, साथ ही इसमें short hand and skill test है वो किस तरह होता है, कॉम्पिटिशन कितना रहता है, और बाहर के स्टेट वाले यानी राजस्थान से बाहर वाले आवेदन कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो देखिए, कुछ बातें मैं पहले ही क्लियर कर देता हूं, फिर हम डिस्कस करेंगे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनके ऊपर, और आपके डाउट्स मैं डेफिनेटली इस वीडियो सेशन में क्लियर करने की कोशिश करूंगा। देखिए दोस्तों, इसमें एक तो कॉम्पिटिशन कम होने वाला है, इसके पीछे की वजह आगे आप जान जाओगे। एक दोस्तों, इसमें कोई भी आवेदन कर सकता है, ये नहीं कि खाली राजस्थान वाले ही आवेदन करेंगे, आप जहां से भी है, चाहे एमपी, यूपी, बिहार, जहां से भी है, आप आवेदन कर सकते हैं, कोई इश्यू नहीं है। स्टेनोग्राफर की पोस्ट और जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट के लिए, दोनों के लिए एग्जाम और स्किल टेस्ट होना है, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों कंपटीशन काफ़ी कम रहेगा। एक बात मैं आपको बता दूं कि इसमें परमानेंट जॉब रहने वाली है। अप्लाई किसको करना है मैं आपको अभी बता देता हूं। इसमें परमानेंट जॉब रहेगी, आपका एग्जाम हिंदी इंग्लिश दोनों में होने वाला है। यहाँ पर प्रॉब्लम यहाँ आ रही है कि इसमें जो परीक्षा शुल्क है वो काफ़ी ज़्यादा रखा हुआ है। जैसे हम बात करें पोस्ट नंबर नाइन टू टेन की, जिसमें स्टेनोग्राफर और जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट है, सात सौ रुपये इसमें एग्जाम फीस रखी गई है जो जनरल और ओबीसी के कैंडिडेट्स हैं। बाकी के लिए पाँच सौ पच्चीस रुपये, तो काफ़ी अधिक फीस रखी गई है। ये भी कोई बड़ा इश्यू नहीं है क्योंकि जिसको आवेदन करना होता है वो इतनी फीस पे कर देता है। लेकिन यहाँ पर एक बात है जो इम्पोर्टेंट है, इसमें कंपटीशन को कम कर देगी, वो ये है कि एक तो इसमें आपसे जीके पूछा जाएगा, राजस्थान प्लस इंडिया दोनों का। हालांकि मैं आपको स्कोरिंग टॉपिक्स आने वाले वीडियो सेशन में बता दूंगा। इसके बाद में इसमें जनरल साइंस पूछी जाएगी, ठीक है। जनरल साइंस के इसमें ऑलमोस्ट सारे टॉपिक्स दे रखे हैं। यहाँ पर देखिए, इसका जो एग्जाम होना है वो पार्ट दो पार्ट के अंदर होना है। ये जो सिलेबस है ये है आपका जूनियर असिस्टेंट का, और जूनियर असिस्टेंट के अंदर भी साइंस दी हुई है, जनरल साइंस कंप्लीट इसमें दी हुई है। फिर इसमें क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड एंड रीजनिंग भी है, बेसिक कंप्यूटर स्किल भी है। अब सिलेबस तो काफ़ी बड़ा है, लेकिन ये ध्यान रखिएगा कि इसमें कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा कम रहने वाली है, कट ऑफ इसकी ज़्यादा नहीं जाने वाली है। इसके बाद में सेक्शन सी में इसमें मैथमेटिक्स भी दिया हुआ है। जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट के लिए जो पार्ट सेकंड है उसमें हिंदी इंग्लिश भी दिया हुआ है। और उसके बाद में देखिए यहाँ पर आपका होना है स्किल टेस्ट। कंपटीशन कम होने की वजह मैं आपको बता दूं कि इसके अंदर दोस्तों टाइपिंग टेस्ट जो आपका होना है वो हिंदी इंग्लिश दोनों के अंदर होना है। एफिशिएंसी टेस्ट भी आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों के अंदर होना है। अब बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो एलडीसी जूनियर असिस्टेंट की तैयारी करते हैं, वो एक ही टाइपिंग लैंग्वेज के अंदर स्किल्ड होते हैं, जैसे या तो वो इंग्लिश में करते हैं या वो हिंदी में करते हैं, लेकिन यहाँ पर दोनों में है तो कंपटीशन यहाँ कम हो जाएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग इस डर से अप्लाई नहीं करेंगे कि भाई अगर हम एग्जाम की तैयारी करके एग्जाम क्रैक भी कर देंगे तो आगे जो स्किल टेस्ट होना है वो हिंदी इंग्लिश दोनों में होना है, तो वहाँ प्रॉब्लम हो जाएगी। स्टेनोग्राफर के अंदर भी शॉर्ट हैंड टेस्ट जो होगा वो हिंदी इंग्लिश दोनों के अंदर होने वाला है। तो ये जो पॉइंट है ये आपके कंपटीशन को क्या कर देगा, कम कर देगा। तो ऑनलाइन जो आवेदन करने वाले लोग हैं वो भी कम हो जाएंगे, कंपटीशन कम हो जाएगा, कम लोग आवेदन करेंगे और कट ऑफ है वो भी इसकी ज़्यादा हाई नहीं जाने वाली है, क्योंकि इसमें सिलेबस भी काफ़ी अच्छा भला दिया हुआ है। वैसे मैं आपको बता दूं कि ये जो सिलेबस है अगर आप इसको थोड़ा ढंग से प्रिपेयर करते हैं तो डेफिनेटली आप इस एग्जाम को क्रैक कर लोगे। फिर यहाँ पर एक चीज़ आपको और बता दूं कि एग्जाम क्रैक करने वाले मात्र थ्री टाइम कैंडिडेट्स को ही बुलाया जाएगा, यानी जितनी पोस्ट है उतनी पोस्ट के तीन गुना कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा एग्जाम से लेकर स्किल टेस्ट में, ठीक है। तो यहाँ भी कुछ ना कुछ ये सवाल होता है कि भी हम जाएं या फिर नहीं जाएं, दोनों लैंग्वेज इसके अंदर रहने वाली है। एक डाउट ये भी होता है कि सर अगर एग्जाम हम हिंदी में देते हैं तो आगे हमें स्किल टेस्ट हिंदी इंग्लिश में होगा किस में होगा, तो वो झंझट यहाँ पर नहीं है। आप एग्जाम किसी भी लैंग्वेज में दो, आपका स्किल टेस्ट जो होना है, टाइपिंग टेस्ट जो होना है, वो आपका हिंदी इंग्लिश दोनों में होना है। साथ ही ये दोस्तों परमानेंट जॉब है, डेफिनेटली इसमें आपका फ्यूचर बन जाएगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। परमानेंट जॉब है, अच्छी भली सैलरी भी आपकी इसके अंदर रहने वाली है। एग्जाम आपका हिंदी इंग्लिश दोनों के अंदर होने वाला है। अब देखिए किसको आवेदन करना चाहिए, तो मैंने आपको बता दिया। देखो कोई भी एग्जाम होता है इसका सिलेबस तो आपको प्रिपेयर करना ही होता है, मेहनत तो करनी ही होती है। अगर आपको लगता है कि आप हिंदी इंग्लिश दोनों में शॉर्ट हैंड टेस्ट या फिर स्किल टेस्ट, यानी जूनियर असिस्टेंट के लिए कह रहा हूँ कि भाई उनका खाली टाइपिंग टेस्ट होना है और साथ में एफिशिएंसी टेस्ट होना है, बाकी स्टेनोग्राफर से कह रहा हूँ कि उनका स्टेनो जो शॉर्ट हैंड टेस्ट है वो होना है। तो अगर आप ये समझते हो कि भाई हिंदी इंग्लिश आप दोनों में अच्छे से प्रिपेयर कर लोगे तो आप डेफिनेटली इसके लिए चाहिए, कंपटीशन काफ़ी कम होगा। अभी देखिए सिलेबस के ऊपर आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि राजस्थान जीके और इंडिया जीके के 15 क्वेश्चन आएंगे। तो राजस्थान जीके में मान लो किसी के प्रॉब्लम होती है तो इंडिया जीके तो सब तैयार करते हैं, कोई इश्यू वाली बात ही नहीं है। जनरल साइंस है वो सबको तैयार करनी है, कोई इश्यू नहीं है। इसके बाद बेसिक कंप्यूटर है वो आपको तैयार करना ही करना है। तो सिलेबस को लेकर ये नहीं है कि भाई कोई ज़्यादा इश्यू है, जो बाहर वाले स्टेट वाले हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि सिलेबस में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, सेम ही चीज़ें हैं जो आप रेगुलर तैयार करते हो किसी भी एग्जाम के लिए। थोड़ा बहुत डिफरेंस है इसमें, इसमें बेसिक साइंस आपकी दी हुई है काफ़ी और साथ में कंप्यूटर आपको दिया हुआ है, ठीक है। कंप्यूटर के हालांकि बस वो बेसिक टॉपिक्स है जो आप your exam helper की ई बुक से आसानी से तैयार कर सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो आप परचेज कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से आप उस ई बुक को यानी कंप्यूटर ज्ञान को उसको परचेज कर सकते हैं और उससे आप अपनी तैयारी को बेहतरीन कर सकते हैं। कंप्यूटर में आप 15 आउट ऑफ 15 भी लेकर आ सकते हो अगर आप उस बुक को आप अच्छे से प्रिपेयर कर लेते हो तो।
अब दोस्तों आवेदन आप करिएगा अगर आप हिंदी इंग्लिश दोनों के अंदर कंफर्टेबल है, स्किल टेस्ट में, शॉर्ट हैंड टेस्ट में या कह सकते हैं टाइपिंग टेस्ट में, तो कोई दिक्कत नहीं है। कट ऑफ डेफिनेटली इसकी ज़्यादा नहीं जाने वाली है, ठीक है, और आसानी से आप इसका सिलेक्शन ले सकते हो। बाकी दोस्तों एक रिक्रूटमेंट और है जो कि दस हज़ार पोस्ट पर है कंप्यूटर टीचर की। अगर आपने कंप्यूटर में आप मान लीजिए ग्रेजुएट है या आपने ग्रेजुएशन के साथ में एक साल का कंप्यूटर का कोई डिप्लोमा कोर्स कर रखा है तो आप उसके लिए जा सकते हैं। उस रिक्रूटमेंट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और यहाँ पर आई बटन में दे रहा हूँ, यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा और इस वीडियो के एंड में आपको स्क्रीन पर भी शो कर देगा, ठीक है। उम्मीद है आपके डाउट्स क्लियर हुए हैं, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो सेशन में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद।